नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक और पोर्टफोलियो को रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये पोर्टफोलियो, इनके पास टोटल सात स्टॉक है एंड ये सेम Stocks को सेम क्वांटिटी के साथ ये कंटिन्यू करना चाहते नेक्स्ट पंद्रह साल के लिए। इन्होंने बताया that advise me the amount can I assume after fifteen years with same size of portfolio. तो चलिए देख लेते हैं कि कैसा पोर्टफोलियो इन्होंने बनाए हैं, कैसे पोर्टफोलियो को और बेटर बनाया जा सकता है या सेम पोर्टफोलियो को ये कंटिन्यू कर सकते हैं। एंड बाकी का जो कैलकुलेशन है वो वीडियो के एंड में हम कर लेंगे। सो, इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है three lakh twenty three thousand का। करेंटली पोर्टफोलियो का size three lakh fifty three thousand का बन चुका है, यानी कि करेंटली इनको नाइन पॉइंट थ्री परसेंट यानी कि थर्टी थाउजेंड का प्रॉफिट हो रहा है। एंड इससे पहले इन्होंने ऑलरेडी एक लाख दस हज़ार का प्रॉफिट बुक भी कर लिया है। तो पहला जो कंपनी इनके पास है ये है एफएल इंडिया। तो एफएल में टोटल थर्टी टू क्वान्टिटी है एंड एवरेज प्राइस है eight ninety eight rupees. Total investment कितना है वो इधर पे शो नहीं हो रहा है। प्रॉफिट इस साइड में देख सकते हो फोर्टीन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, चार हज़ार का प्रॉफिट है। तो Affle is a good company, growing company and अभी 2023 आ चुका है जहाँ पे एक्सपेक्टेड है कि ये जो पूरा सेक्टर है, जो एड इंडस्ट्री है, ये बहुत अच्छी तरीके से ग्रो करने वाला है। तो एफएल जैसे कंपनी भी अच्छी करेंगे, it's a good growing company, तो सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। Then इनके पास है H D F C bank. तो इधर पे टोटल 25 क्वांटिटी है 1455 के लेवल पे एंड 10% का प्रॉफिट इधर पे भी इनको हो रहा है। तो H D F C bank again बहुत स्ट्रॉन्ग है, रिस्क तो बिल्कुल है ही नहीं ज़्यादा एंड लॉन्ग टर्म के लिए ईजिली होल्ड एंड कंटिन्यू आप कर सकते हो। H D F C bank के बाद नेक्स्ट है एच एल। तो एच एल में थर्टी क्वांटिटी इनके पास है टू थ्री फोर नाइन के लेवल पे ग्यारह परसेंट का हो रहा है प्रॉफिट। तो एच एल भी बहुत अच्छा कंपनी है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी है एंड रिस्क ज़्यादा नहीं है, तो सिंपली एच एल को भी कंटिन्यू किया जा सकता है। पहले Stocks देख लेते तो उसके बाद हम जानेंगे कि पोर्टफोलियो को कैसे और बेटर बना सकते हो पे। ओके, then है रिलायंस, बाईस क्वांटिटी है and two one two four के लेवल पे इन्वेस्टमेंट है, सोलह परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट। तो रिलायंस अगेन बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है and defensive kind of stock है, ज़्यादा रिस्क नहीं है, तो रिलायंस को भी होल्ड आप कर सकते हो। Then है एस बी I card. तो एस बी I card में थर्टी स्टॉक है एंड नाइन नाइन्टी नाइन के लेवल पे हज़ार के ही आसपास है एंड इक्कीस परसेंट का लॉस इधर पे हो रहा है। तो एस बी I card भी फंडामेंटली तो अगर देखा जाए तो स्ट्रॉन्ग ही कंपनी है, बट काफ़ी टाइम में स्टॉक में परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला है। अभी क्या होता है कि स्टॉक मार्केट में शॉर्ट टर्म में ये चीज़ आपको बहुत बार देखने को मिलेगा कि कंपनी का बिजनेस ग्रो कर रहा है बट कंपनी का जो स्टॉक का प्राइस है वो नीचे जा रहा है। बट एट द एंड अगर बिजनेस ग्रो करता जाएगा करता जाएगा तो स्टॉक का जो प्राइस है उसको तो फॉलो करना पड़ेगा बिजनेस को, अर्निंग को। तो इस वजह से अगर ग्रोथ रहे तो सिंपली होल्ड करे, कंपनी तो अच्छा है एंड कंपनी तो अच्छा कर रहा है। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी इनके पास है टीसीएस। तो टीसीएस में टोटल 25 क्वांटिटी है एंड 3076 के लेवल पे, तो 9% का हो रहा है प्रॉफिट टीसीएस में। अगेन बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है टीसीएस। आप देखिए इतना बड़ा साइज का कंपनी बन चुका है बट फिर भी 19% का रेवेन्यू में ग्रोथ है, तो अच्छा कंपनी है, अच्छा ग्रोथ है, सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू करना चाहिए।
देन इनके पास है विनाती ऑर्गेनिक, तो एक बहुत अच्छा केमिकल कंपनी है, 20 क्वांटिटी है 1721 के लेवल पे, 16% का हो रहा है इनको प्रॉफिट। तो अगेन विनाती ऑर्गेनिक ने लास्ट डिकेड में बहुत ज़्यादा रिटर्न दिया है, मैसिव वेल्थ क्रिएशन विनाती ऑर्गेनिक में हुआ है एंड चार्ट भी बहुत ही बढ़िया है। तो ये कंपनी जो है बेसिकली मार्केट लीडर है। अगर हम ए टी बी एस के अंदर देखें, आई थिंक आपके पास आपने बोला टोटल 7 कंपनी है, 1 2 इधर पे 3 4 5, हाँ तो टोटल 7 कंपनी हमने देख लिया। एंड विनती के बारे में मैं बता रहा था, तो वो आई बी बी के अंदर मार्केट लीडर है ग्लोबली एंड 65% का मार्केट शेयर कंपनी के पास है। बट, uh, एक जो रिस्क आ जाता है विनती में कि एक ही केमिकल के ऊपर फोकस्ड है ये पूरा कंपनी, राइट। तो वो एक रिस्क भी है एंड वो एक रिवार्ड की तरह भी काम करता है कि वो केमिकल बहुत अच्छा कर रहा है तो पूरा बिजनेस ही बहुत अच्छा कर रहा है। तो विनती अच्छा कंपनी, अच्छा मैनेजमेंट है, कैपेक्स भी कंपनी कर रहा है, तो होल्ड एंड कंटिन्यू किया जा सकता है। तो पूरे पोर्टफोलियो में जो टोटल 7 स्टॉक है, सातों के साथ बहुत अच्छे कंपनीज है एंड आप रख सकते हो 7 कंपनीज को। अभी क्वेश्चन ये आ जाता है क्या ये 7 कंपनीज ही बेस्ट है या इनको थोड़ा रिप्लेस भी किया जा सकता है, राइट। अभी देखिए, अगर आप थोड़ा बता देते कि कितना रिस्क आप ले सकते हो, मॉडरेट रिस्क ले सकते हो या उससे थोड़ा ज़्यादा या ज़्यादा रिस्क लेना ही नहीं है, तो मैं थोड़ा और बेटर तरीके से आपको बता पाता कि ये पोर्टफोलियो में क्या कुछ चेंजेस करना ज़रूरी है। क्योंकि अगर मैं आपको बता दूं कि ये मिड कैप ऐड कर लूँ, ये स्मॉल कैप ऐड कर लूँ, बट आपको ज़्यादा रिस्क लेना नहीं है, तो उससे तो कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो वो अगर आप बता पाते तो थोड़ा बेटर रहता, बट ठीक है, कोई इशू नहीं है, आपने कोई ख़राब कंपनी को ऐड नहीं किया। F L is a mid cap company, बाकी यहाँ पे Vinati organic mid cap company and बाकी सारे आपके पास लार्ज कैप कंपनी ही देखने को मिलता है। तो large cap companies fundamentally strong होते हैं, रिस्क वहाँ पे कम ही रहते। अभी देखिए एच एल ये जो कंपनी है फंडामेंटली तो स्ट्रॉन्ग कंपनी है, रिस्क ज़्यादा नहीं है, बट एच एल में बहुत एग्रेसिव रिटर्न नहीं बनेगा, ओके। एंड, uh, अगर आपको एच एल में मान लो कि 18% का या 20-25% का भी एवरेज रिटर्न बनाना है तो वो थोड़ा मुश्किल काम तो ज़रूर होने वाला है, ओके। क्योंकि आपको एट दी एंड देखना पड़ेगा कि वॉल्यूम में ग्रोथ कितना आ रहा है। तो मुझे एफ एम सी जी के अंदर करेंटली, हो सकता है बाद में चेंज हो जाए, बट करेंटली मुझे वी बी एल बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है। एंड अभी तो बहुत अच्छा मौका है वी बी एल में कि स्टॉक जो है बहुत ज़्यादा गिर चुका है अपने टॉप लेवल से। तो सिंपली मैं स्टॉक का जो रिटर्न है उसकी बात नहीं कर रहा हूँ कि वी बी एल ने लास्ट एक साल में बहुत अच्छा रिटर्न तो वो कंपनी अच्छा हो गया। हम just business point of view से बात करें, वी बी एल का अगर आप ग्रोथ रेट सिंपली कंपेयर करेंगे एच एल से तो आपको काफ़ी काफ़ी बेटर मिलेगा, प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ वो आपको काफ़ी बेटर मिलेगा। तो वो आप देख सकते हो कि एच एल से एक सस्ता कंपनी, वैल्यूएशन वाइज वीबीएल सस्ता ही है, एच एल से सस्ता कंपनी बट ग्रोथ वहाँ पे बेटर मिल रहा है। तो वैसे वाली कंपनी को आप स्टडी कर सकते हो, क्योंकि एच एल में एक और चीज़ क्या है कि ये कंपनी का साइज़ बहुत बड़ा बन चुका है, इसका बेस साइज़ आज बहुत बड़ा बन चुका है, तो वो आपको ज़रूर देखना चाहिए। बाकी सारी कंपनी अच्छे एंड मुझे एस बी आई कार्ड से पहले थोड़ा बजाज फाइनेंस बेटर लगता है, बट एस बी आई कार्ड में अगर इन्वेस्टेड हो तो क्या है कि देखिए आपको बजाज फाइनेंस में निवेश करना है ज़रूरी नहीं, आपको एस बी आई कार्ड ज़्यादा बेटर लगता है, मुझे बजाज फाइनेंस ज़्यादा बेटर लगता है, बट खुद का एक रीज़न होना चाहिए। मुझे पता है मेरे दिमाग में है वो रीजंस कि बजाज फाइनेंस मुझे बेटर क्यों लगता है, तो आपके दिमाग में भी रीज़न होना चाहिए why not Bajaj finance, why S B I card. Reason है होल्ड करें, अगर रीज़न नहीं है तो आप सोच के देखिए एक बार ज़रूर, ओके।
बाकी ऐसा नहीं कि एस बी I card खराब कंपनी है, आपको एक यहाँ पे क्लियर रहना चाहिए कि मेरे पास ये जो कंपनी इधर पे पॉजिटिव क्या क्या चीज़ है, नेगेटिव क्या क्या चीज़ है, वो भी पता होना चाहिए। आप कोई भी रिसर्च रिपोर्ट पढ़ेंगे ना तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा कि ये कंपनी में यहाँ पे अच्छा क्या चल रहा है एंड अच्छा क्या होएगा फ्यूचर में। साथ ही साथ उस रिसर्च रिपोर्ट में नेगेटिव चीज़ भी दिया जाता है, एंटीथीसिस पॉइंट भी दिया जाता है कि ये खराब भी हो सकता है। यानी हर कोई बिजनेस में होता है, चाहे भी एशियन पेंट हो, बजाज फाइनेंस हो, एच बैंक हो, टीसीएस जैसे स्ट्रॉन्ग कंपनी हो, तो सबके बिजनेस में प्रॉब्लम आ ही सकता है, नेगेटिव पॉइंट होगा। ओके, तो आपको ये देखना पड़ेगा क्या यहाँ पे मेरा जो पॉजिटिव पॉइंट है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है या जो नेगेटिव पॉइंट है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो उस बेसिस पे आपको डिसीजन लेना चाहिए। कंपनीज तो अच्छे, बट कंपनीज क्यों होल्ड करो, क्यों अच्छे करेंगे, कैसा रिटर्न बनेगा, वो अगर आपको जानना है तो सिंपली क्या करना पड़ेगा, एक तो आप रिसर्च रिपोर्ट पढ़ सकते हो जो मैं डेली बेसिस पे शेयर करता हूँ जो प्राइवेट लर्निंग ग्रुप के मेंबर्स उनके साथ। एंड सेकेंडली आप क्या कर सकते हैं, कंपनीज के रिजल्ट आएंगे तो उनको ट्रैक करें एंड उसके साथ साथ आप मैनेजमेंट के जो कॉन कॉल उसको अटेंड कर सकते हो। अगर टाइम नहीं है तो सिंपली बाद में आप डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हो, स्क्रीनर पे आपको मिल जाएगा। तो वहाँ पे क्या है कि गाइडेंस मैनेजमेंट प्रोवाइड करता है, तो गाइडेंस आप देखिए तो गाइडेंस से पता चल जाएगा कि मैनेजमेंट अगर बोल रहा है कि इतना ग्रोथ आएगा तो यहाँ पे ऐसा रिटर्न बन सकता है कंपनी का अगर सेम वैल्यूएशन मिले। लाइक बजाज फाइनेंस का हिस्ट्री अगर आप देखेंगे, उन्होंने पास्ट में जो गाइडेंस प्रोवाइड किया हमेशा उसको आउट परफॉर्म किया, फोर के आउट परफॉर्म किया है। अगर मान लो कि उन्होंने बताया कि बीस परसेंट से हम ग्रो करेंगे, उन्होंने थर्टी परसेंट का ग्रोथ रेट शो किया अपने बिजनेस में, राइट। तो बहुत अच्छा बिजनेस मुझे लगता है मैनेजमेंट वाइज बजाज फाइनेंस। तो ऐसे कंपनी को पढ़िए कि why not Bajaj Finance, why SBI card, तो रीजन क्लियर होना चाहिए, राइट। लाइकवाइज अगर आप टीसीएस में देखेंगे तो टीसीएस बहुत strong company, number one company, but अगर ग्रोथ टर्म में देखेंगे तो मे बी टीसीएस से थोड़ा बेटर ग्रोथ आपको एल टी माइंडट्री में मिल सकता है। हालांकि टीसीएस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इधर पे फ्लक्चुएशन थोड़ा ज़्यादा रह सकता है एल टी माइंडट्री में, अगर स्टॉक भागेंगे तो ज़्यादा भागेंगे, गिरेंगे तो टीसीएस से ज़्यादा गिरेंगे, तो वो एक थोड़ा फ्लक्चुएशन अगर झेल सकता है कोई तो मे बी ज़्यादा बेटर ग्रोथ इधर पे मिल सकता है, क्योंकि इस टाइम में वैल्यूएशन में ज़्यादा तो डिफरेंस है ही नहीं एल टी एंड माइंडट्री में, L T Mindtree and TCS के बीच। ओके, तो ऐसे आप सोच सकते हो। बाकी स्टॉक ऐड करना नहीं करना टोटली आपके ऊपर है, बट कुछ स्टॉक है जिसको आप ट्रैक ज़रूर कीजिए। लाइक केमिकल के अंदर जैसे आपके पास विनती ऑर्गेनिक है तो आप क्या ट्रैक कीजिए, आप एस आर एफ को एंड गुजरात फ्लोरोकेमिकल को, इन कंपनी को ट्रैक कीजिए। नवीन फ्लोरिन का थोड़ा वैल्यूएशन ज़्यादा है इस टाइम पे, आप दीपक नाइट्राइट जैसे कंपनी को ट्रैक कीजिए। तो ये इंटरेस्टिंग वाले जो केमिकल कंपनीज है इनको आप ट्रैक कर सकते हो। एंड उसके बाद टी सी एस आपके पास, तो I T में किन किन कंपनी को ट्रैक करना चाहिए, L T I Mindtree, then Infosys को ट्रैक कर सकते हो। इन्फोसिस टी सी एस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इस टाइम में ग्रोथ में। आप हैप्पीएस्ट माइंड टाइप कंपनी को ट्रैक कर सकते हो। उसके बाद जो एफ एल है, तो एफ एल में तो इसका कॉम्पिटिटर या पे जो आप कह सकते हो ब्राइटकॉम ग्रुप है वो था, बट वो कंपनी मुझे पसंद नहीं है। H D F C bank के अंदर आप दूसरे बैंक, मुझे इस टाइम एक्सिस बैंक काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है अगर वैल्यूएशन वाइज देखा जाए तो ट्रैक करें, रिप्लेस करना है ज़रूरी नहीं है, कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग है, बट अब देखिए कि कौन सा कंपनी बेटर करे, क्योंकि खुद का कंपनी देखेंगे तो वही राजा लगेगा, अगर दूसरे कंपनीज देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो एक्चुअली में राजा है या नहीं, राइट। तो दूसरे कंपनी से कंपेयर करना ज़रूरी है।
एंड एच के केस में जैसे मैंने बताया कि एफएमसीजी में आपको वीबीएल को ट्रैक करना चाहिए। रिलायंस तो स्ट्रॉन्ग ही कंपनी अपने सेक्टर का लीडर है, इसके साथ आप डीमार्ट को ट्रैक कर सकते हो, एस बी I card के साथ आप बजाज फाइनेंस जैसे कंपनी को ट्रैक कर सकते हो, या थोड़ा जो सस्ते टाइप कंपनीज है लाइक I F L finance, तो वेब वाले कंपनी को भी आप ट्रैक कर सकते हो। तो दोस्तों ये था इनका पोर्टफोलियो एंड ये था आज का हमारा वीडियो। आपको पोर्टफोलियो कैसा लगा ना, आपके हिसाब से पोर्टफोलियो सही है या कुछ स्टॉक को और ऐड किया जा सकता है, आप नाम चाहो तो इनको बता सकते हो। मुझे टाइटन कंपनी काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है तो टाइटन को भी आप ट्रैक कर सकते हो। तो ओवरऑल पोर्टफोलियो अच्छा है बट ट्रैक करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए एंड सिंपली अच्छा खासा पैसा इधर से भी बनाया जा सकता है। चलिए अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग रन में कितना वेल्थ ये क्रिएट कर सकते हैं अपने इन्वेस्टमेंट के थ्रू। तो टोटल इन्वेस्टमेंट हमने 35,000 का लिया है एंड अगर हम एक्सपेक्टेड रिटर्न 18% का ही लेते, जो हर वीडियो में हम लेते, जस्ट कैलकुलेशन के लिए एक रफ कैलकुलेशन कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि 18% ही मिलेगा, इससे बेटर मिल सकता है, इससे कम भी मिल सकता है। तो 15 साल के लिए अगर होल्ड करते तो आफ्टर 15 ईयर्स ये करेंट इन्वेस्टमेंट के थ्रू 41.9 लाख का वेल्थ आप क्रिएट कर सकते हो। बट क्या है कि जब बहुत ज़्यादा एलोकेशन आपका लार्ज कैप में जाता है तो एक्सपेक्टेशन को थोड़ा और मॉडरेट रखने की कोशिश कीजिए। एंड अगर आप 16% एवरेज रिटर्न के साथ एक्सपेक्ट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, तो ऑलमोस्ट 32-33 लाख के आसपास का वेल्थ ये जो पोर्टफोलियो है ये क्रिएट कर रहा है आफ्टर 15 ईयर्स। तो दोस्तों आपके हिसाब से ये पोर्टफोलियो कितना एवरेज रिटर्न जनरेट कर सकता है, आप इनको चाहो तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो, क्योंकि जब हम एक्सपेक्टेशन की बात करते हैं तो वो जितना कंजर्वेटिव होगा वो उतना बेटर रहेगा, जितना रियलिस्टिक यहाँ पे रहेगा उतना ज़्यादा बेटर होगा हम लोगों के लिए। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे short term and long term, वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊंगा फॉर लाइफ टाइम। प्लस आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे, जिससे हर दिन आप एक बेहतर इन्वेस्टर बनते चलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.